Hello friends, welcome back to my channel fun fusion with Indu. आज मैं आपके साथ ऐसी रेसिपी शेयर कर रही हूँ जिसमें ना ही हमने घी, ना मावा और ना ही चाशनी का यूज़ किया है। इसके बावजूद ये खाने में जितने टेस्टी हैं उतने ही हेल्दी भी। आज हम बना रहे हैं मखाना पेड़ा, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले गैस पर रखेंगे एक पैन या कढ़ाई और इसमें डालेंगे दो कटोरी मखाने। जो भी मेज़रमेंट हमें लेना है उसके लिए हम एक ही बर्तन का मेज़रमेंट सेट कर लेंगे। अब यहाँ हमें मखानों को ड्राई रोस्ट करना है। मखाने रोस्ट करते समय हमने एक भी बूंद घी या तेल का यूज़ नहीं किया है। लगभग दो से तीन मिनट लो फ्लेम पर हमें मखानों को ड्राई रोस्ट करना है। लगभग तीन से पाँच मिनट बाद हम मखानों को फिंगर की हेल्प से प्रेस करके देखेंगे तो ये कुछ इस तरह से आसानी से टूट जाएगा। मतलब मखाने अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। तो अब इन्हें एक प्लेट पर उतार लेंगे। अब फिर से उसी पैन में या कढ़ाई में हम डालेंगे आठ से दस बादाम, आठ से दस काजू और एक बड़ा चम्मच खरबूजे के बीज। इन ड्राई फ्रूट्स को भी हमें ड्राई रोस्ट करना है। आप अपनी पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स यूज़ कर सकते हैं। जब ये ड्राई फ्रूट्स लो फ्लेम पर अच्छे से ड्राई रोस्ट हो जाएं तो इन्हें भी हम एक बर्तन पे उतार लेंगे और फिर से सेम कढ़ाई में हम डालेंगे आधा कटोरी desiccated coconut या नारियल का बुरादा। ये आसानी से आपको मार्केट में मिल जाएगा। इसे भी हम लो फ्लेम पर 30 से 40 सेकंड तक भूनना है, क्योंकि नारियल का बुरादा बहुत ही जल्दी जल जाता है, तो हमें इसका कलर चेंज नहीं करना है। बस इतना रोस्ट करना है कि इसका कच्चापन निकल जाए। अब इसे भी एक प्लेट पर उतार लेंगे और इसे ठंडा होने देंगे। अब इसके बाद लेंगे एक मिक्सिंग ग्राइंडिंग जार। इसमें हम ड्राई रोस्ट मखाने और ड्राई फ्रूट्स को डालकर इसका एक पाउडर बना लेंगे। देखिए बिल्कुल इस तरह से। अब नेक्स्ट स्टेप में हम लेंगे कुछ इस तरह का बर्तन। इसमें हम डालेंगे मखाने और ड्राई फ्रूट्स का पाउडर जो हमने ग्राइंड किया था, ड्राई रोस्ट नारियल का बुरादा। इसे हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखेंगे कि सभी चीज़ें ठंडी हो चुकी हों। इसके बाद इसमें ऐड करेंगे उसी कटोरी के मेज़रमेंट से आधा कटोरी पिसी हुई चीनी या खांड, जो भी आपके पास हो ऐड कर सकते हैं, और मीठा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब इसमें फ्लेवर के लिए ऐड करेंगे कुटी पिसी हरी इलायची का पाउडर। इससे बहुत अच्छी खुशबू आती है। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
जब सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं तो इसे बाइंड करने के लिए इसमें डालेंगे लगभग दो बड़े चम्मच ऑलरेडी उबला हुआ दूध, जो रूम टेम्परेचर पर है। इसे ज़रूरत के हिसाब से डालेंगे। अगर डो बाइंड नहीं हो रहा है तो थोड़ा थोड़ा दूध और डाल देंगे, पर दूध हमें थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है जब तक कि मिक्सचर बाइंड ना होने लगे। आप चाहें तो इसमें चार से पाँच चम्मच मिल्क पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। अब ये अच्छे से बाइंड हो रहा है तो इसे आप मनचाहा शेप दे सकते हैं। चाहें आप इसके लड्डू बना लें, पर मैंने कुछ इस तरह से इसे एक पेड़े का शेप दे दिया है और इसे बीच में अंगूठे से प्रेस भी कर दिया है। अब इसी तरह एक एक करके सभी पेड़े बना लेंगे। इसे डेकोरेट करने और बिल्कुल मार्केट जैसा लुक देने के लिए मैंने एक चुटकी येलो फूड कलर को पानी में भिगो कर रख दिया था। अब इसे एक स्पून की हेल्प से सभी पेड़ों पर लगा देंगे और इसे केसर के धागों और कट किए हुए बादाम के पीसेस से गार्निश करेंगे। ये मखाने के पेड़े आप व्रत में भी खा सकते हैं। ये टेस्टी तो हैं ही, साथ में ये हेल्दी भी हैं और जो लोग हेल्थ कॉन्शियस हैं वो भी इन्हें खा सकते हैं, क्योंकि इन्हें हमने ज़ीरो ऑयल में बनाया है। ना ही इसमें मावा है और ना ही इसमें चाशनी का यूज़ किया है। इसे आप एक बार बनाकर ज़रूर देखिए। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिए। चैनल अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए और अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। आप मुझे Instagram और Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है।